यहाँ हमारे पास दो समांतर रेखाएँ हैं। ये पहली रेखा है और ये दूसरी रेखा है। मैं इन्हें ये चिन्ह लगाकर दर्शा देता हूँ। ये पैरेलल लाइंस यानी समांतर रेखाएँ हैं। चलिए अब एक तिर्यक रेखा यानी transversal बनाते हैं। तिर्यक रेखा वो रेखा होती है जो दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करती है। यहाँ इस कोण का माप हमें दिया गया है 9x जमा अठासी अंश। हमें यह भी दिया गया है कि यहाँ इस कोण का माप 6x जमा एक सौ बयासी है। यह भी अंश में ही है। तो हमारा मकसद या कहें हमारा प्रश्न है, क्या हम इन दोनों कोणों का वास्तविक मान ज्ञात कर सकते हैं? यहाँ हम जानते हैं कि ये दोनों समांतर रेखाएँ हैं और ये तिर्यक रेखा है। हमेशा की तरह मैं चाहूँगा कि आप वीडियो को कुछ देर रोकें और इसे खुद से हल करने की कोशिश करें। इसे हल करने के लिए दो मुख्य बातें हमें याद रखनी होगी। ये कोण समांतर रेखाओं और तिर्यक रेखाओं की मदद से बने हैं। हम जानते हैं कि ये कोण इस वाले कोण के सर्वांगसम होगा। They will be congruent. तो अगर ये 6x जमा एक सौ बयासी है तो ये वाला कोण भी 6x जमा एक सौ बयासी होगा। अगर आप ध्यान से देखें तो ये नीला कोण और ये नारंगी कोण दोनों संपूरक हैं। इनका योग 180 अंश के बराबर होगा। दोनों ही कोणों को मिलाने पर हमें एक सरल रेखा मिलती है। चलिए इसे समीकरण के रूप में लिखते हैं। 6x जमा एक सौ बयासी जमा 9x जमा अट्ठासी, ये बराबर होगा 180 अंश के, will be equal to 180 degrees. अब बस इसे सरल करना है। 6x जमा 9x होगा 15x और फिर एक सौ बयासी जमा अट्ठासी। एक सौ बयासी जमा आठ पर हमें मिलेगा 190, इसमें और 80 जोड़ने पर मिलेगा 270, जो कि बराबर होगा 180 के। अब हम दोनों पक्षों से 270 घटाते हैं। 15x बराबर होगा ऋणात्मक 90 के, और अब हम दोनों पक्षों को 15 से विभाजित करते हैं। We divide both sides by 15। हमें मिलेगा x बराबर, अब 6 गुणा 15 होता है 90, इसका मतलब x बराबर होगा ऋणात्मक 6 के। हमने काफी बढ़त हासिल कर ली है। हमने यहाँ x का मान ज्ञात कर लिया है। अब इन कोणों का माप ज्ञात करते हैं। यहाँ ये कोण 9x जमा अट्ठासी हो जाएगा 9 गुणा ऋणात्मक 6 जमा अट्ठासी। 9 गुणा ऋणात्मक 6 बराबर होगा ऋणात्मक चौवन के।
ऋणात्मक चौवन जमा अट्ठासी minus forty four plus eighty eight will give us thirty four degrees. ये बराबर होगा चौंतीस अंश के। ये नारंगी कोण होगा चौंतीस अंश का, नीला वाला कोण 180 घटा चौंतीस, लेकिन फिर भी हम इसे यहाँ से जाँच लेते हैं। छह गुणा ऋणात्मक छह होता है छत्तीस जमा एक सौ बयासी। मैं पहले छह को घटाता हूँ तो हमें एक सौ छिहत्तर मिलेगा और ये अंत में हो जाएगा एक सौ छियालीस। एक सौ छियालीस जमा चौंतीस बराबर होगा 180 अंश के। 146 प्लस 34 is 180। हम बाकी कोणों का माप भी ज्ञात कर सकते हैं। हम जानते हैं कि अगर ये 34 अंश है तो ये वाला भी 34 अंश होगा। ये वाला कोण और ये वाला कोण भी बराबर होगा। इसका शीर्षाभिमुख ये होगा, इसलिए ये भी 34 होगा। ठीक इसी प्रकार अगर यहाँ ये वाला कोण 146 होगा तो ये वाला भी उतने ही माप का होगा और ये वाला भी और फिर ये वाला भी 146 अंश का ही होगा।